दोस्तों अगर आपके भी पास ना इस प्रकार से led Tv का बोर्ड आया रिपेयर होने के लिए और इसका primary section पूरी तरह से जल गया है, यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस लगा है वो हमारा जल गया है, जल गया, या और यहाँ पर ऑप्टो कपलर भी ख़राब हो गया। तो इस प्रकार से अगर primary section ख़राब हो जाए तो हम इस सर्किट को दोबारा से कैसे चालू कर सकते हैं। तो वैसे led Tv का है तो देखिए हमारा इस प्रकार से बोर्ड है, तो यहाँ पर आप कम खर्च में कैसे चालू कर सकते हैं। वैसे अगर न्यू बोर्ड डालेंगे ना तो इसमें ज़्यादा खर्च आएगा, पंद्रह से दो हज़ार तक का खर्चा आ जाएगा। नहीं तो दोस्तों आप ना दूसरा सप्लाई लगा सकते हैं। जैसे मेरे पास बहुत सारे बोर्ड तो पड़े हैं, तो यहाँ पर देखिए इसका जो सेंसर वगैरह बटन है ना, इसमें से सबसे पहले मैं कबा लेता हूँ, यहाँ से हटा लिया। अब यहाँ पर इसमें मैं लगा देता हूँ। सबसे पहले आपको चेक कराता हूँ कि वर्क कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए इसका जो कनेक्टर है ना, इस हम बोर्ड में लगा देते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा जो बोर्ड है ना, इसमें लगा देते हैं। और लगाने के बाद ना इसको ए सी दो सौ बीस वोल्ट सप्लाई देकर सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि वर्क कर रहा है कि नहीं। तो देखिए सेंसर एलईडी, और यहाँ से हम सप्लाई लगा लेते हैं। देखिए एक पॉइंट को हमने यहाँ पर कनेक्ट करना है और दूसरे को यहाँ पर कनेक्ट करना है। देख सकते हैं इस प्रकार से मैंने कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ से हम सीरीज बोर्ड में लगा देते हैं और देखिए हमारा जो सेंसर वगैरह है ना, यहाँ पर एलईडी कुछ भी नहीं चल रहा है। चलिए हम वोल्टेज आपको चेक कराते हैं। तो मल्टीमीटर को डीसी एक हज़ार में सेट किए हैं और देखिए हम कैपेसिटर पर वोल्टेज ना तीन सौ बारह आ रहा है, यानी कैपेसिटर तक पहुंच रहा है। लेकिन यहाँ पर जो बारह वोल्ट आना चाहिए ना, अगर बारह वोल्ट इस कनेक्टर पर आएगा ना, तो यहाँ देखिए ग्राउंड पर लगा लिए एच डी एम आई पर, और यहाँ पर देखिए कोई भी वोल्टेज नहीं शो रहा है। तो बारह वोल्ट मिसिंग है। तो अगर यहाँ पर बारह वोल्टेज आ जाता है तो हमारा जो सर्किट है ना वो ऑन हो जाता है। तो ऐसे नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर चलिए मैं आपको दिखाता हूँ आप कम पैसे में कैसे लगा सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से आपको एक सप्लाई लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं इसमें बैकलाइट वगैरह सब चीज़ दिया रहता है। तो यहाँ पर देखिए इसमें कई पॉइंट दिए हैं। सबसे लास्ट वाला ना यहाँ पर प्लस देख सकते हैं, यहाँ पर ये हमारा माइनस का हो गया और ये हमारा प्लस बारह वोल्ट हो गया। तो ग्राउंड और प्लस बारह वोल्ट। तो यहाँ से मैंने दो वायर को कनेक्ट कर लिया, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस कनेक्टर को यहाँ पर इंसर्ट कर देंगे। देखिए यहाँ पर बारह वोल्ट लिखा भी है, एक ग्राउंड है और यहाँ पर बारह प्लस लिखा है। तो इसमें हम कनेक्ट कर देते हैं। देखिए इस प्रकार से मैंने कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर जो सप्लाई देंगे इसमें हम, क्योंकि दोस्तों उसका हमारा काम खत्म हो गया, अब इससे हम सप्लाई देकर देखते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने सप्लाई दे दिया और देखिए हमारा इंडिकेटर जल गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। चलिए हम इसको स्टैंड बाई करते हैं और स्टैंड बाई से देखते हैं कि रिलीज होता है कि नहीं। तो चलिए मैं रिमोट के माध्यम से करता हूँ, बटन से नहीं। तो यहाँ देखिए मेरे पास रिमोट है और रिमोट से देखिए स्टैंड बाई भी हो रहा है, देखिए काम कर गया। तो इसमें जो फॉल्ट था वो primary section का ही दोस्तों फॉल्ट है। तो यहाँ पर मैंने इसको रिपेयर कर दिया और हमारा जो सर्किट बोर्ड है ना वो प्रॉपर वर्क कर रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं रिमोट से भी मैं ऑन ऑफ कर रहा हूँ तो ऑन ऑफ भी अच्छे से हो रहा है। तो आप ना इस प्रकार से सप्लाई डाल करके ना आप कम खर्चे में बना सकते हैं। यहाँ पर मैं बारह वोल्ट चेक करवाता हूँ। एक को मैंने ग्राउंड किया और यहाँ देखिए बारह वोल्ट हमारा प्रेजेंट है।
तो इस प्रकार से ना आप वो सप्लाई लगा करके आप बोर्ड को फिर से चालू कर सकते हैं कम खर्च में। अगर न्यू बोर्ड डालने जाते हैं ना तो आपका ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है। तो आप एक काम करिए कि ये छोटा सा सप्लाई लीजिए और इसमें डाल दीजिए और आपका जो टीवी है ना ओके हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा।